Hello students, welcome to my channel. आज इस वीडियो में मैं समझाऊंगी कि वाटर पॉलिनेशन कैसे होता है। तो प्लांट्स जो वाटर में ग्रो करते हैं उसमें पॉलिनेशन जो होता है वो पानी के फ्लोइंग में पोलन ग्रेन्स फ्लो करते हैं और वो जो फ्लावर्स होते हैं उसको टच करेंगे तो उसको उसकी स्टिग्मा में सेट हो जाएंगे। इस तरीके का पॉलिनेशन होता है। तो डिटेल से थोड़ा समझते हैं इसको। तो जोस्टेरा मरीना जो प्लांट होता है वो है, वो होता है कम्प्लीटली सबमर्ज्ड प्लांट, पानी में कम्प्लीटली पानी के अंदर ही ग्रो करता है। तो उसका कैसा होता है कि उसके जो पोलन ग्रेन्स होते हैं वो नीडल लाइक होते हैं, एक्साइन नहीं होता है उसमें, और वो पानी के ऊपर तैरते हैं। जब वो स्टिग्मा के अराउंड पहुंचते हैं तो स्टिग्मा से स्टिक होके फिर उसमें जर्मिनेट करते हैं। वेलिसनेरिया प्लांट जो है, ये वाला जो प्लांट है ये वेलिसनेरिया प्लांट है, उसमें मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर डिफरेंट डिफरेंट है। फीमेल फ्लावर प्लांट अलग है और मेल प्लांट अलग है। मतलब कि फीमेल प्लांट में फीमेल फ्लावर्स ग्रो करेंगे और मेल प्लांट पे मेल एंथर्स ग्रो करेंगे, तो दोनों अलग अलग प्लांट है। तो इस टाइप के प्लांट को बोलेंगे डायोशियस प्लांट, मतलब कि मेल प्लांट और फीमेल प्लांट अलग है। मेल एक फ्लावर, मेल फ्लावर एक प्लांट में ग्रो करता है, फीमेल दूसरे में। तो अब इस इस टाइप के प्लांट्स में क्या होता है कि ये जो पोलन ग्रेन्स हैं वो नीचे से निकल के ऊपर फ्लोट करने लगते हैं पानी में। ये सारे आप देख रहे हो, ये सारे ये सारे पोलन ग्रेन्स फ्लोट कर रहे हैं। और यहाँ पे ये जो फीमेल फ्लावर है उसकी जो ये जो स्टॉक है वो ऐसे लंबी हो जाती है और ऊपर यहाँ पे फ्लावर रहता है। तो उस फ्लावर पर ये जो फ्लोटिंग पोलन ग्रेन्स हैं वो आके उसकी स्टिग्मा में स्टिक हो जाते हैं। जब फ्लावर स्टिक हो जाता है तो ये कॉइल जो है, ये फ्लावर अपने आप को कॉइल कर लेता है और फ्लावर को अंदर ले लेता है, पानी के अंदर। और फिर पानी के अंदर आने के बाद उसमें फ्रूट और सीड्स बनने का प्रोसेस अंदर अंदर कंटिन्यू रहता है। तो इस तरीके से जो है वो वाटर प्लांट्स में पॉलिनेशन होता है, या कह सकते हैं कि वाटर जब एजेंट हो पॉलिनेशन का तो इस तरह की प्रोसेस पूरी होती है। तो ये जो पोलन ग्रेन्स होते हैं बहुत छोटे होते हैं, वो जो फ्लोट कर सकते हैं पानी में, इस तरह के होते हैं और उसमें एक्साइन नहीं होता है, होता है तो बहुत ही कम थोड़ा होता है। तो इस तरीके की फीचर्स होती है पोलन ग्रेन्स की। और जो फ्लावर की फीचर्स होती है कि वो लंबे होते हैं, पानी में फ्लोट कर सकते हैं, ऐसे होते हैं। और वो वो पानी का जो होता है पानी से फ्लो करके एक दूसरे से पहुंच पाए इतने लाइट वेट होते हैं ये पोलन ग्रेन्स और फ्लावर्स दोनों ही। तो I hope अब आपको समझ में आया होगा कि पॉलिनेशन बाय वाटर या उसको कहेंगे हाइड्रोफिली, इसको ऑल्सो कहेंगे हाइड्रोफिली। जैसे विंड को कहेंगे एनिमोफिली, इंसेक्ट को कहेंगे एंटोमोफिली, तो water pollination को कहेंगे हाइड्रोफिली। तो इस टाइप का पॉलिनेशन इस तरीके से होता है। अगर वीडियो समझ में आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरी चैनल को। Thank you, thanks for watching.